आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार तो चलिए आपको बताते हैं आज़ादी के अमरित महुतसफ का इतिहास हमारी इस खास रपोर्ट में देखिए साल 2022 हमारे देश के लिए बेहत खास है क्योंकि इस साल 15 अगस 2022 को हमारे देश को आज़ाद हुए 75 साल पूरे हो जाएंगे जिसको देखते हुए आज़ादी का अमरित महुतसो पर भारत सरकार, राज्य सरकारों और केंदर शाशित प्रदेशों के सांसक्रतिक एवं परचन मंत्रियों का सम्मेलन अमरित समागम 12 और 13 अप्रेल को नई दिल्ली में आयोजित हुआ जिसका उद्धगाटन ग्रह एवं सहकारता मंत्री अमिच्या ने किया इस सम्मेलन में हर घर जंडा, अंतरराष्ट्रिय योग दिवस, डिजिटल जिला भंडार, स्वतंत्र स्वर और मेरा गाव मेरी धरोहर के संदर्भु में लोगों की व्यापक भागिदारी भी होगी कींद्री ये संसक्रितिक मंत्राले की ओर से आजादी के गौरफशाली 75 वी वर्षगाट अमरत महुत्सों के रूप में मनाई जाएगी इस अमरत महुत्सों की शिर्वात पीम नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च 2021 को साबर मत्से पध्यात्रा के जरिये की ये वही दिन है जब देश की आजादी के लिए बापों ने डांडी यात्रा की शिर्वात की थी इस महुत्सों में देश का हर नागरिक बढ़ चड़ कर हिस्सा लेता है 12 मार्च 2021 से शिरू इस जसन का टार्गेट 75 हफतों का रखा गया था जो अब अपने अंतिम पड़ाव की ओर बढ़ रहा है देश की आजादी की कीमत तो वही बता सकता है जिनोंने अपने को खोया है या फिल जो करकराती ठंड, भीशड गर्मी और तवहारों को छोड़ कर बॉडर पर तैनात रहते हुए देश की सेवा करते हैं आजादी के इस परवों में हम उन सभी जवानों और वीरों को शत शत नमन करते हैं जो देश की सुरक्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने को तयार रहते हैं ब्यूरो डिपोर्ट प्राइम टीवी तो अजादी का अमरित महुतसफ देश में मनाया जा रहा है और इस बार यानि के 15 अगस्त दो हजार बाईस को 75 साल पूरे हो जाएंगे और 76 साल शुरू हो जाएगा तो इसका उदेश ये रखा गया है कि जो अजादी का इतिहास है वो हमारे युवाओं को पता चले 25 साल का संकल पे लिया जाए हमारे युवाओं हमारी अजादी के इतिहास से जुड़े और इस धरोहर को आगे बढ़ाएं फिलाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही आप देखते रहे है प्राइम टीवी